Hello everyone, welcome back to my YouTube channel newTURN. Friends, I hope आप सब सेफ होंगे और आप सबने कैप राउंड के रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप कर दिए होंगे। जिन्होंने नहीं किया यार वो जल्द से जल्द करो, क्योंकि उसकी लास्ट डेट नजदीक आ रही है। चाहे आप फार्मेसी के स्टूडेंट हो या चाहे आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, आपको जल्द से जल्द अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करवाना है। ओके, तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम बात करने वाले कैप राउंड्स के न्यू डेट्स। जैसा कि आपको पता चल गया है कि कैप राउंड का शेड्यूल पोस्टपोन कर दिया है गवर्नमेंट ने, तो हम उसके न्यू डेट्स देखने वाले हैं। लेकिन न्यू डेट्स हम बहुत सिंप्लीफाइड मैनर में देखेंगे यार, जैसा कि सीईटी सेल पे दिए वैसा का वैसा नहीं देखेंगे। आपको मैं चार पांच ही डेट बताऊंगा, उतने ही आपको दिमाग में रखने हैं। चाहे आप खा रहे हो, सो रहे हो, आपको उतने डेट्स याद रखने ही रखने हैं। ओके, तो शुरू करते हैं यार वीडियो को। वीडियो शुरू होने से पहले एक चीज, कैप राउंड से रिलेटेड हर एक अपडेट, हर एक छोटी से छोटी न्यूज सबसे पहले मैं इस चैनल पे डालता हूँ यार, इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। साथ ही साथ अभी आप कॉलेज में जाओगे, फर्स्ट ईयर में क्या-क्या चीजें पढ़नी है, कब से आपको प्लेसमेंट के लिए पढ़ना है, कितना पैकेज होता है कंपनीज का, सब चीजें हम इस चैनल पे डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। ठीक है, तो शुरू करते हैं यार अभी। तो देखो यार, कैप राउंड की पहली इंपॉर्टेंट डेट है online registration of application form and uploading document verification. ठीक है, ये आपकी सबसे इंपॉर्टेंट डेट है और इसकी लास्ट डेट है यार थर्टी दिसंबर। ओके, इसकी स्टार्टिंग डेट थी नाइन दिसंबर और एंड डेट है थर्टी दिसंबर। दूसरी इंपॉर्टेंट डेट है यार display of provisional merit list. जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट पच्चीस तारीख को आने वाली थी वो आने वाली है दो जनवरी को। ओके, ये चीज़ दिमाग में बिठा लो। और प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में क्या-क्या चीज़ें करनी होती है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। ओके, तीसरी इंपॉर्टेंट डेट है यार, फाइनल मेरिट लिस्ट आपको कौन से डेट को आएगी, आपकी छः जनवरी को आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आने वाली है। चौथी इंपॉर्टेंट डेट है यार online submission and confirmation of option form of CAP round one. मतलब आपको कैप राउंड वन कौन से तारीख को भरना है, आपको सात तारीख से लेकर नौ तारीख तक उन्होंने टाइम दिया है, उन, उस टाइम में आपको कैप राउंड के लिए फिलअप करना है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डेट है display of provisional allotment of CAP round one. मतलब आपको कैप राउंड वन में कौन सा कॉलेज मिला यह आपको तेरह तारीख को पता चल जाएगा। तेरह जनवरी को आपको इस चीज की भनक लग जाएगी। ओके, और लास्ट इंपॉर्टेंट डेट है यार, आपको इतनी डेट्स याद रखनी है। और लास्ट इंपॉर्टेंट डेट है online submission and confirmation of option form of CAP round two. CAP round two पर आपका अठारह से बीस तारीख तक आप ऑप्शन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। बस आपको इतनी ही तारीख रखनी, याद रखनी है यार, बाकी जितनी भी डेट्स है वो आपको अपने सराउंडिंग से पता चल जाती है। ठीक है, लेकिन इतनी तारीख आपको अपने दिमाग में ही रखनी है, चाहे आप खा रहे सो रहे हो कुछ भी कर रहे हो, आपको याद रहना चाहिए कि हाँ यार दो तारीख को अपनी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आने वाली है। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में आपको कौन सी कौन सी चीज़ें देखनी है वो चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी आज के वीडियो में। और, और एक अपडेट है यार, जो बच्चे MHTCET 2021 दे, 2022 दे रहे होंगे उनके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। उनको Unacademy पे एक Marathon लगने वाला है यार। ये Marathon classes एवरी Saturday होने वाले यार, और बहुत ही मतलब सारे रेपुटेड teachers द्वारा ये पढ़ाने जा, जाने वाले हैं। तो जो बच्चे आपके रिलेटिव्स होंगे कोई जो MHTCET 2021, 2022 देने वाले हैं और कोई आपकी जूनियर्स होंगे जो M H T C T twenty twenty two देने वाले हैं तो उनको इस चीज़ के बारे में ज़रूर बताओ, ज़रूर इस चीज़ का अनुभव लेने को बोलो, एक्सपीरियंस लेने को बोलो। सारे सब्जेक्ट्स के आपके Marathon लगने वाले, Marathon मतलब यार पाँच छः घंटे के कंटिन्यूस क्लासेस होते हैं, उसमें आपका मैक्सिमम सिलेबस कवर कराने का वो ट्राई करते हैं। ओके, और Unacademy में बेस्ट प्लान है यार, मतलब प्लस Subscription के बेस्ट प्लान है वो उनको बताओ आप, क्योंकि अगर आप बारह महीने का प्लान लेते हो Unacademy का, उसमें आपको सारी चीज़ें मिलती है, डाउट सेशन मिलते हैं, लाइव क्लासेस मिलते हैं, आप मल्टीपल teachers से पढ़ सकते हो, मल्टीपल समय पे पढ़ सकते हो आप, मतलब पूरे आपकी preparation वहाँ पे कर सकते हो आप, ठीक है। तो आपको ज़रूर Unacademy का प्लस Subscription लेना है। उसका प्लस, प्लस Subscription का चौदह महीने की फीस है यार चौदह हज़ार आठ सौ पचास रुपये और छः महीने की फ़ी है बारह हज़ार एक सौ पचास रुपये। उसमें भी अगर आप कोड यूज़ करते हो मेरा M H T C T, M H T C T की ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए, अगर मेरा कोड यूज़ करते हो newTURN, तो आपको फ्लैट टेन परसेंट डिस्काउंट वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ज़रूर आपको ये चीज़ का अनुभव लेना है, एक्सपीरियंस लेना है। तो ये सारी चीज़ें थी यार आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करो और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। और आपको अगर कॉलेज लिस्ट चाहिए होगी, जो बच्चे कॉलेज लिस्ट के लिए मतलब उन्होंने नहीं प्रिपेयर करनी आती तो उसके लिए मैं कॉलेज लिस्ट भी बना के देने वाला हूँ, तो इसलिए आपको गूगल फॉर्म फिलअप कर देना है। तो ये सारी चीज़ें थी आज की वीडियो में। अगर आपको किसी चीज़ से रिलेटेड डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, मैंने मेरा इंस्टाग्राम आईडी दे रखा है, मैं सबको रिप्लाई देता हूँ यार, और कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो ख़त्म करते हैं चीज़ों को और मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you. Hello everyone.